Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और आज के सेशन के अंदर आप देखने वाले हैं कि कैसे हम नेटवर्क और पोर्ट scanning के अंदर Nmap को यूज करना सीखने वाले हैं। वैसे बेसिकली इस ट्रेनिंग के अंदर मैं आपको इसके बारे में बहुत ही कम बताने वाला हूँ, बट आगे जाकर इसके ऊपर हम कंप्लीट सीरीज लाने वाले हैं कि कैसे आप Nmap को बेसिक से एडवांस तक यूज कर सकते हैं या फिर उसमें कैसे आप मास्टरी कर सकते हैं। तो इसको यूज करने के लिए आपको यहाँ पर सिंपली आ जाना है इंफॉर्मेशन गैदरिंग सेक्शन के अंदर और उसके बाद आपको आ जाना है नेटवर्क एंड पोर्ट स्कैनर के अंदर, जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मास scan और Nmap tool दिख जाएंगी। वैसे मैंने मास scan के ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, बट आपको बता दूं कि मास scan भी पोर्ट scanning के लिए यूज होता है। इसी तरह से Nmap भी पोर्ट scanning के लिए यूज होता है, बट इसके अंदर और भी क्वालिटीज़ होते हैं या फिर मान लो इसकी और भी खूबियाँ होती हैं जिसका यूज करके आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। बट इस सेशन के अंदर हम जानने वाले हैं कि कैसे आप Nmap को पोर्ट scanning के लिए यूज कर सकते हैं। So without making any delay let's continue. तो इसको यूज करने के लिए आपको सिंपली इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर नेटवर्क एंड पोर्ट स्कैनर के अंदर आ जाना है और उसके बाद इस टूल को सिंपली क्लिक करके ओपन कर देना है। या फिर अगर आप टर्मिनल से ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर मैं दिखा दूं, सिंपली आपको यहाँ पर nmap hyphen hyphen help type करना है और उसके बाद एंटर कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सारे इंस्ट्रक्शन दिख जाएंगे कि कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं। इसी तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हमने क्लिक करके जब इसको ओपन किया तब भी यही शो हो रहा था। अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी है तो आपको पता होगा कि आपको इसको कैसे चेक करना है कि कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं। तो आपको मैंने एक और मेथड बताया था जिसमें आपको मैनुअल कमांड का यूज करना होता है। उसमें क्या होता था कि आपको सिंपली मैन कमांड डालने के बाद आपका जो भी टूल है उसको टाइप कर देना होता है और उसके बाद वो आपको शो कर देता है कि कैसे आप इस टूल को यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और इसके बाद मैं इसको कट कर देता हूँ और फिर हम सुपर यूजर एक्सेस ले लेते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर कमांड डालूंगा sudo su और उसके बाद मैं पासवर्ड यहाँ पर अपना डाल दूंगा, सॉरी। सो गाइज हमें रूट एक्सेस मिल चुका है और अब हम Nmap का यूज करना सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम Nmap से scanning करते हैं किसी एक वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पर हम सिंपली टाइप कर देते हैं Nmap और उसके बाद google.com। तो आप यहाँ पर कोई भी वेबसाइट डाल सकते हैं या फिर आप जिस वेबसाइट पर पेनिट्रेशन टेस्टिंग कर रहे हैं उस पर भी आप इसी तरह से scanning कर सकते हैं। उसके बाद हम इसको सिंपली इंटर कर देंगे तो ये scanning स्टार्ट कर देगा और आपको दिखा देगा जितनी भी डिटेल्स ये निकाल सकता है उस वेबसाइट के बारे में वो सब आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। वैसे इसका मेन काम होता है टीसीपी को चेक करना कि वो ओपन है या फिर उस वेबसाइट या फिर आईपी एड्रेस के अंदर कितनी टीसीपी प्रोटोकॉल्स लगी हुई है। वैसे टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, जो कि सभी वेबसाइट्स के अंदर होती है, जिसके बारे में मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया है कि टीसीपी का मतलब क्या होता है। और आगे आपको नेटवर्किंग के सीरीज में भी सारी चीजें एक्सप्लेन की जाएगी कि टीसीपी क्या होता है, यूडीपी क्या होता है, या फिर डब्ल्यूलैन या फिर जो भी नेटवर्किंग के अंदर जितने भी चीज़ें आती हैं वो सभी चीज़ें आपको एक्सप्लेन की जाएगी, जिसके बाद आप इन सारी चीज़ों को और अच्छे से समझ पाएंगे। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं scanning स्टार्ट हो चुकी है। इसी तरह से अब हम दूसरा कमांड भी चेक कर लेते हैं कि कैसे काम करता है। तो उसके लिए हम न्यू टैब ओपन करते हैं और फिर हम पहले इसको मैक्सिमाइज कर देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर सूडो एसयू कमांड डालते हैं और पासवर्ड डालते हैं अपना, और उसके बाद हम यहाँ पर कमांड डालते हैं Nmap और उसके बाद वर्जन और उसके बाद कैपिटल ए और जो भी वेबसाइट है उसका नाम हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो हम गूगल डॉट कॉम को ही लेते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपको सारे पोर्ट्स निकाल कर ये दे देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी पोर्ट्स ओपन है इस आईपी एड्रेस के ऊपर वो सारे आपको ये डिस्कवर करके यहाँ पर दिखा रहा है। सो गाइज, ये scanning रन होने देते हैं और उसके बाद हम चेक कर लेते हैं एक और कमांड को जिसका यूज करके हम और scan कर सकें। तो उसके लिए भी हम यहाँ पर न्यू टैब ओपन करते हैं और उसके बाद मैं इसको मैक्सिमाइज कर देता हूँ। और यहाँ पर हम कमांड डालते हैं सूडो एसयू और फिर अपना पासवर्ड डाल देते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर nmap hyphen hyphen help command डालते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास आ चुका है एग्जाम्पल्स में nmap hyphen v space hyphen capital A और उसके बाद जो भी वेबसाइट है उसका नेम। इसी तरह से सेकेंड नंबर पे है nmap hyphen v hyphen S N और उसके बाद I P address. इसी तरह से है Nmap और फिर hyphen v space hyphen I R और उसके बाद टेन थाउजेंड, उसके बाद हाइफन पी एन और फिर हाइफन पी और ए टी। तो इसके बारे में हम जान लेते हैं आखिर ये क्या चीज़ है और किस चीज़ के लिए ये यूज होती है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं हाइफन we का यूज। तो इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं हाइफन we का यूज होता है इंक्रीज वर्बोसिटी लेवल। तो ये वर्बोसिटी लेवल को इंक्रीज करता है। इसी तरह से हम यहाँ पर देख लेते हैं हाइफन I R का। तो इससे क्या होता है कि नंबर ऑफ होस्ट को ये रैंडम टारगेट को चूज करता है। इसी तरह से है आई और कैपिटल एल, जिससे क्या होता है कि ये जो लिस्ट में या फिर मान लो अगर आप कहीं पर scanning कर रहे हैं और आपको वहां पर बहुत सारे आईपी एड्रेसेस मिलते हैं तो उस पर अगर आपको scanning करना है फाइल के अंदर तो ये कमांड वहां पर यूज होती है। इसी तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं हाइफन एस एन जो कि पिंग करता है और scan करता है और जितनी भी आईपी एड्रेसेस और पोर्ट नंबर्स हैं उन सभी को शो करता है। तो अभी हम क्या करते हैं कि हमारे पास एक डेमो टीएक्सटी फाइल है जिसके अंदर हमने एक आईपी एड्रेस और डोमेन नेम डाल रखा है जिसके ऊपर हम scanning करने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पर कमांड डालते हैं Nmap और उसके बाद हाइफन आई कैपिटल एल और उसके बाद टीएक्सटी फाइल का पैथ डाल देते हैं और फिर इसको इंटर कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं Nmap scanning यहाँ पर भी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, तो तब तक के लिए हम इसको वेट कर लेते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास जो भी पोर्ट्स हैं वो सारे यहाँ पर दिख रहे हैं जो कि ओपन है और उसी के साथ जो सर्विसेज हैं उनको भी ये शो कर रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर जितने भी टीसीपी पोर्ट्स हैं वो सब आपको ओपन है या फिर क्लोज्ड है, ये सारी चीजें आपको ये दिखा देगा। इसी तरह से जो भी सर्विसेज है वो भी आपको ये शो कर देगा। बेसिकली इसका काम क्या होता है कि जो आईपी एड्रेस है जो कि आपने यहाँ पर scanning पर डाल रखा है उस पर कितने पोर्ट्स ओपन है उन सभी को शो करना ही इसका काम होता है। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं और इसके अंदर बहुत सारे कमांड्स होते हैं जिसका यूज करके आप scanning कर सकते हैं। बट उन सभी कमांड्स को मैं यहाँ पर इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, लेकिन आप लोग चिंता मत कीजिए, इसके ऊपर मैं आपको प्रॉपर सीरीज देने वाला हूँ जहाँ पर आप Nmap को बेसिक से एडवांस तक सीख सकते हैं और मास्टरी कर सकते हैं। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप Nmap scanning कर सकते हैं। और मिलते हैं अगले वीडियोस के अंदर जहां पर हम कुछ नए टूल्स के बारे में जानने वाले हैं। So till then stay safe, stay secure, thank you and happy learning.